पर दोस्तों इस सीरीज का वो सीन मुझे सबसे बढ़िया लगता है जब जेके एक लेडी ऑफिसर से फ्लर्ट कर रहा होता है और श्रीकांत तिवारी जेके से कहता है चले जेके। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी कोई न्यू वीडियो में। कैसे हैं आप? तो दोस्तों फाइनली आज मैंने the family man का सीजन टू देख के कंप्लीट कर दिया। और दोस्तों ये सीजन टू देख के मैं इस सीरीज के मेकर्स को सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूं, आपको इस सीजन टू को रिलीज करने से पहले तमिल लैंग्वेज की क्लासेस को रिलीज करना चाहिए था, क्योंकि आपका ये सीजन टू सेवेंटी परसेंट तो तमिल में ही है और बाकी का जो तीस परसेंट का बचा कुचा पार्ट है वो हिंदी में बना हुआ है, जिसमें भी सिर्फ मनोज बाजपेयी और शारिब हाशमी का डायलॉग है। अब आप मुझे खुद ही बताइए कि जिस ऑडियंस को तमिल लैंग्वेज बिल्कुल भी नहीं आती वो इस सीरीज को कैसे देख पाएंगे? आपको उनके बारे में भी तो कुछ सोचना चाहिए था ना। अरे हाँ, सोचा ना, सबटाइटल्स। अगर सबटाइटल्स पढ़ के इस सीरीज को देखना होता है ना तो भाई साहब डायलॉग्स डाला ही मत करो, सिर्फ एक्टिंग करा करो और नीचे सबटाइटल्स लिख दिया करो। लेकिन दोस्तों अगर मैं इस सीरीज को एक लाइन में रिव्यू करूं तो दोस्तों ये सीरीज मुझे बहुत ही ज्यादा कमाल की लगी। और दोस्तों इस सीरीज का कमाल लगने का कारण है सिर्फ और सिर्फ मनोज बाजपेयी और मनोज बाजपेयी के द्वारा बोले गए गालियों भरे डायलॉग्स। क्योंकि दोस्तों जब जब भी इस सीरीज में मनोज बाजपेयी अपना मुंह खोलते थे ना, भाई साहब गारंटीड लोगों के चेहरे पे वो स्माइल देके जाते थे। और दोस्तों यही चीज मुझे इस सीरीज की बहुत ही ज्यादा अट्रैक्ट कर गई। और दोस्तों अगर हम बात करें इस सीजन टू की स्टोरी की, तो दोस्तों इस सीजन टू की स्टोरी सिर्फ इतनी सी ही है कि श्रीलंकन गवर्नमेंट के पास एक प्रोजेक्ट है, जिस प्रोजेक्ट का टेंडर इंडियन गवर्नमेंट लेना चाहती है और उस टेंडर को इंडियन गवर्नमेंट को देने के लिए श्रीलंकन गवर्नमेंट इंडिया से एक सुब्बू नाम के बंदे की डिमांड करती है, जिसको श्रीलंका ने टेररिस्ट घोषित कर रखा है और अब वो सुब्बू इंडिया में पनाह लेकर बैठा हुआ है। तब फिर इंडिया के ऑफिसर्स उस सुब्बू को गिरफ्तार करके लेके जा ही रहे होते हैं, लेकिन उसी वक्त आईएसआई वहां पे एक बॉम्ब ब्लास्ट करवा देता है, जिसकी वजह से सुब्बू एट ए टाइम मारा जाता है। तब फिर आईएसआई का चीफ सुब्बू के बड़े भाई भास्करन से हाथ मिला लेता है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, और वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को मारने के लिए एक सुसाइड बॉम्ब मिशन प्लान करता है, जिसके लिए वो रज्जी नाम की एजेंट को हायर करता है। अब क्या रज्जी अपने प्लान में सक्सेसफुल हो पाएगी या नहीं पाएगी, और क्या हमारे श्रीकांत तिवारी और जे के रज्जी को रोक पाएंगे या नहीं पाएंगे, सारे सवालों के जवाब मिलेंगे आपको the family man season two में। और दोस्तों एक और बड़ा सवाल बना हुआ है, क्या श्रीकांत तिवारी अपनी फैमिली को बराबर से टाइम दे पाएगा या नहीं पाएगा, और क्या वो अपनी फैमिली के लिए जॉब को स्विच कर देगा? वैसे तो उसने जॉब स्विच कर ही दी थी, क्या वो दोबारा से जॉब स्विच करके अपनी टास्क वाली जॉब में वापस आएगा या नहीं पाएगा? इन सारे सवालों के भी जवाब आपको मिलेंगे इस the family man season two में। जरूर देखना, बहुत ही बढ़िया है।
और दोस्तों manoj bajpayee के साथ साथ samanthha की भी बराबर से ही दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों इस सीजन टू के आने से पहले तक सारे लोग कह रहे थे अरे ये किसको विलन का कैरेक्टर दे दिया, क्या एक क्यूट लड़की, छुई मुई सी लड़की क्या इस सीजन टू में दबंग कैरेक्टर निभा पाएगी या नहीं पाएगी, क्या वो एक अच्छी विलन बन पाएगी या नहीं पाएगी। लेकिन दोस्तों इस सीजन टू में samanthha की पहली झलक नहीं बता दिया, Shrikant Tiwari you are in danger. और दोस्तों इस सीजन टू में जितने भी एक्टर्स ने काम किया है उन सारे एक्टर्स की दाद देने के साथ साथ, उन एक्टर्स की तारीफ करने के साथ साथ हमें इस सीरीज के राइटर्स की भी तारीफ करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों इन्होंने जो इस सीजन टू की स्टोरी को सिलेक्ट किया है वो कोई इतनी यूनिक स्टोरी नहीं है, एक सिंपल सी टिपिकल सी स्टोरी है कि पीएम पे अटैक होने वाला है और नेशनल एजेंसीज को उस अटैक को रोकना है। लेकिन दोस्तों इस स्टोरी को भी इन्होंने जिस हिसाब से प्रेजेंट किया है ना, इस प्रेजेंटेशन के लिए हमें स्क्रिप्ट राइटर और स्क्रीन राइटर दोनों की दाद देना तो बनता ही है। पर दोस्तों मेरी इस सीरीज के मेकर से कुछ शिकायतें हैं, और दोस्तों वो शिकायतें कुछ ऐसी हैं, इन्होंने फालतू में इस सीजन टू को खींचने की कोशिश करी है फालतू के सीन्स डाल डाल के, क्योंकि दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग ये सीजन टू सात एपिसोड्स में खत्म हो जाना चाहिए था, ज्यादा से ज्यादा आठ एपिसोड्स में। लेकिन दोस्तों इन्होंने फालतू के एपिसोड्स डाल डाल के डाल डाल के इस सीजन टू को नौ एपिसोड्स का बना दिया। और भाई साहब कभी कभार तो मेरा तो बीच में ये कहने का मन कर रहा था बस भाई हो गया अब आगे कर। पर दोस्तों इस सीरीज का वो सीन मुझे सबसे बढ़िया लगता है जब जेके एक लेडी ऑफिसर से फ्लर्ट कर रहा होता है और श्रीकांत तिवारी जेके से कहता है चले जेके। और दोस्तों इस सीजन टू का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जानते हैं मुझे क्या लगा, इन्होंने ये तो कह दिया कि ये सीजन टू हिंदी में बनाया गया है, लेकिन दोस्तों हिंदी का कहने के बावजूद भी इस सीजन टू में सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तमिल में ही बोला गया है। अरे मेरे भाई, अगर आप ये सीजन टू हिंदी ऑडियंस के लिए बना रहे हो तो उनको तमिल कहां से समझ आएगी? अगर आप नॉर्दर्न स्टेट्स में हिंदी में रिलीज करोगे तो उनको तमिल तो भाई साहब बिल्कुल भी नहीं आती, तो आपको तमिल को भी हिंदी में डब करके दिखाना चाहिए था, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। और लोग सबटाइटल्स पढ़ पढ़ के अगर किसी चीज को देखेंगे तो उनके लिए मजा नाम की चीज बिल्कुल भी खत्म हो जाती है। थोड़ी बहुत तमिल अच्छी लगती है, लेकिन इन्होंने सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तमिल ही बोली है, जिसकी वजह से तमिलियंस का एक भी डायलॉग समझ नहीं आता, जिसकी वजह से सारा मजा किरकिरा हो जाता है। तो दोस्तों ओवरऑल the family man का ये सीजन टू एकदम कमाल का सीजन टू है, बस इसके सीजन वन जितना कमाल नहीं है। और दोस्तों आप वैसे भी जानते ही हैं अमेज़न प्राइम वीडियो का इतिहास रहा है, उसकी जितनी भी सीरीज के सीजन टू आए हैं उसके सीजन वन जितने कमाल बिल्कुल भी नहीं कर पाए हैं। लेकिन दोस्तों I hope the family man का ये सीजन टू उसके सीजन वन को भी मात दे देगा। तो दोस्तों ये था मेरा सीजन टू रिएक्शन इस the family man का। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ऑल पे रखें, जैसे मैं कोई आगे बढ़िया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सीधा आप ही के पास तो जाए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, बाय।